Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं लेकर आई हूं बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, टेस्टी, डिलीशियस और Healthy रेसिपी। तो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं पालक छोले की रेसिपी, बिल्कुल RestaurantStyle में बहुत ही ज़्यादा Rich & Creamy बनेगा फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से फॉलो करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैंने लिया है एक बोल के बराबर पालक, जिसे मैं उबाल के पीस लूँगी। तो फ्रेंड्स अराउंड फाइव मिनट्स के लिए हमें इसे बॉइलिंग वाटर में बॉईल करना है और ठंडे पानी से फिर धोकर हम इसे पीस लेंगे। तो अगर आप ठंडे पानी से धो लेते हैं तो इसका रंग बिल्कुल ग्रीन रहता है। तो फ्रेंड्स हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने पैन में डाला है फोर टेबलस्पून के बराबर ऑयल। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें डालूंगी खड़े मसाले, जिसमें मैंने लिया है red chilli, cardamom, black pepper, cloves और क्यूमिन सीड लिया है, साथ में सिनेमन और बे लीफ। तो इन सबसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। तो जीरा और साथ में मैंने काली मिर्च लिया है, लौंग, लाल मिर्च, दालचीनी, तेज पत्ता और साथ में मैंने इलायची डाला है। तो इस मसाले के पकने के बाद मैं इसमें ऐड करूंगी अनियन स्लाइस किया हुआ, फाइनली चॉप किया हुआ प्याज। तो एक बड़ा प्याज लिया है मैंने और इसे दो से तीन मिनट भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। तो अब ये अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी हाफ टेबल स्पून के बराबर जिंजर गार्लिक पेस्ट, यानी अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसे भी एक से दो मिनट हम भून लेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूंगी one and half table spoon के बराबर कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया, वन टेबल स्पून के बराबर रेड चिली पाउडर, लाल मिर्च ऐड किया है, one four tablespoon turmeric powder यानी हल्दी, वन टेबल स्पून के बराबर fenugreek dry leaves, kasuri methi add किया है और वन फोर टेबल स्पून के बराबर मैंने ब्लैक पेपर पाउडर ऐड किया है यानी काली मिर्च का पाउडर। तो मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंगली कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब एक बोल के बराबर मैंने इसमें ऐड किया है टोमेटो प्यूरे। तो मैंने दो टमाटर को पीस लिया था। इस तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूंगी वन फोर्थ कप के बराबर वाटर यानी पानी ऐड करके हमें इसे मिला लेना है। साथ में मैं इसमें ऐड करूंगी वन टेबल स्पून के बराबर फ्रोज़न मलाई। तो ये मलाई जो हम फ्रिज में स्टोर करने के लिए रख देते हैं घी बनाने के लिए, वही मलाई आप यूज़ कीजिएगा, उससे बहुत ही अच्छी टेस्टी सब्जी बनती है, Rich & Creamy बनता है। तो वन टेबल स्पून के बराबर मैं लूँगी मलाई। तो इसे मिक्स कर लेते हैं और फ्रेंड्स हम इसे ढक कर पकाएंगे अराउंड फाइव मिनट्स के लिए। तो बीच में हम चेक करते जाएंगे ताकि मसाला ना जले।
आफ्टर फाइव मिनट्स बाद हम चेक कर लेते हैं तो मसाला अच्छे से पक चुका है और इसे मैंने बीच बीच में चला लिया था तो आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी around 150 gram of boil chickpeas यानी छोले को मैंने बॉईल कर लिया था, ये 150 ग्राम के बराबर छोले है और छः से सात विसल लगा लिया था मैंने, थोड़ा सा नमक और हल्दी डाल के साथ में पानी में उबाल लिया था इसे। तो फ्रेंड्स, छोले कुक करने के वक्त नमक हमेशा डालिएगा ताकि इसमें नमक अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले और छोले अच्छे से कुक होना चाहिए ताकि जो भी अभी हम ग्रेवी में पकाएँगे इसे तो अच्छे से ये एब्जॉर्ब करेगा। साथ में जो हमने पालक को पीस लिया था वो मैंने ऐड किया है फाइन पेस्ट में। तो फ्रेंड्स, इस तरह से अगर आप बनाएँगे बहुत ही ज़्यादा रिच क्रीमी बनेगा ये। तो friends, as you know spinach बहुत ही ज़्यादा Healthy होता है। साथ में हमने चिक पीस लिया है यानी छोले, तो ये दोनों मिलके बहुत ही ज़्यादा Healthy रेसिपी बनता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। तो ऑलरेडी मैंने छोले में नमक डाला था बॉईल करते वक्त, तो नमक स्वाद अनुसार अभी डालना है, थोड़ा सा कम ही डालेंगे। अब मैं इसमें हल्का सा पानी ऐड कर दूंगी, तो आप अपने हिसाब से कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैंने इसमें ऑलरेडी टू टेबलस्पून के बराबर पानी ऐड किया है। ऑलरेडी ये ग्रेवी है तो ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे। अब इसे मिक्स करके हम इसे ढककर पकने देंगे टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए। बीच-बीच में हम चेक करते जाएंगे। आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स हम चेक कर लेते हैं। तो बीच-बीच में मैंने चला लिया था। मीडियम टू स्लो फ्लेम पर मैंने इसे पकाया है। अच्छे से ये एब्जॉर्ब कर चुका है मसाले को फ्रेंड्स। तो स्लो टू मीडियम फ्लेम पर अगर आप कुक करेंगे तो बहुत ही अच्छे से मसाला एब्जॉर्ब करेगा चिक पीस में और रिच एंड क्रीमी टेक्सचर आप देख सकते हैं इसका। अब मैं इसमें डालूंगी हाफ टेबल स्पून के बराबर गरम मसाला यानी ऑल स्पाइस पाउडर। इससे और भी अच्छा टेस्ट हो जाता है। और फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। इसे हम मिक्स कर लेते हैं और मैं इसे बोल में निकाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है ये। इसे आप पूरी पराठा, रोटी, इवन राइस, पुलाव के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा यमी लगता है। तो फ्रेंड्स, हमारी पालक छोले की रेसिपी बनकर तैयार है। चाहे तो आप इसके ऊपर घी भी डाल सकते हैं या बटर, इससे और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा और पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरा लेटेस्ट नोटिफिकेशन जब भी मैं अपना वीडियो अपलोड करूं वो आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।